तो दिस इज़े लेक्चर फ्री ऑफ मैग्नेटिक एफेक्ट सॉप एफट्स ऑफ करेंट पिछले लेक्चरों में हमने क्या किया मैं एक फील्ड कैसे बनती है वह कर रहे थे हां या ना करेंट केरिंग वायर से बनती है स्ट्रेट वायर वाला हम कर चुके रिंग वाला हम कर चुके रिंग के एक्सिस पे हम कर चुके रिंग के एक्सिस पे हम कर चुके रिंग वाला कर चुके Spirle का हमने कर लिया करेंट कैनिव सीट्स का हमने कर लिया कॉट और नॉट लेक्टर यह डेक्टर तू में मैंने पिछले लेक्चर डिया था Wäh!ने लेक्टर में एक कॉस्चिन दिया था सोलनॉइड का Let's start Let's start from here Let's start from Soles दिया था नहीं दिया था गाइज यह ऐसे दिया था यह हूंवर कोश्चिन दिया था करेंट ऐसे जा रहा है और इस पॉइंट पर मैगनेटिक फील्ड निकालनी है पी पॉइंट पे रेडियस लेलो आर्ग लेंथ लेलो ए fine if टर्ट ले लो and अमाते हैं और When और पिज्स करना भी पोइंट करने के लिए या तो ये डिस्टेंच बता दो हैल 1 और अलबन ना बता के हम यह भी कह सकते हैं कि आप ऌत अब अगल बन रहा है अल्फा और दूसरे अंड पे एंगल बन रहा है विटा ऐसे कर सकता है नहीं कर सकता लवन की अंगल ऐल्फा बीटा कि टूम्स में निकालेंगे अल्फा बीटा अर्दा एंगल सब्टेंडिड इट अड़ गया है पॉक्षित अ ऑल्फा बीटा एंगल होगए जो पॉइंट पी से एनड वाली पॉइंट को अगर मैं कनेक्ट कर तो बन रहा है गो इसलेटि थी कैसे स्टार्ट करएंगे कि एक्स डिस्तेंस पे मिटेटिक एक टरन माद लो एक टरन के कारण मैगनेटिक फिल्ड कितनी आ जाएगी अब नूट आई आर स्क्वेर अपॉन टू एक स्क्वेर प्लस आर स्क्वेर की पावर ठीवाइट चलेगा यह मैगनेटिक फिल्ट डारेक्शन कैसे सोची डारेक्शन ऐसे सोची इदर देको हराइट एंड करल ऐसे किया आया ना इधर की तरफ उलिए रिंग मेना निकालते हैं और यहां पर यह सकता है एक थिकनेस लेंगे डिया कॉने कितने मान सकते इतने इतने पर हम यहां पर दों जाएगा एंट एंद बाई एड़ इन्टू डवी एक्स कैसे यह हो गए टर्ण पर युनिट लेंध टरंश बॉर यूनिट लेंध इन्ट में छोटी सी लेंध 2 गाटिट और और नॉट क्योंकि एल टर्न लेंट पे एंट थे तो हम कह सकते हैं टर्न पर यूनिट हो जाएंगे और डी एक्स से मुल्टिप्लाइब च्छोटे से नंबर आप टरंज हो गई जो सारे के सारे इतने छोटे से लेंट के अंदर हैं तो हम कहें यहां पर डी पी क्या होना चीए एक टान का नहीं होना चीए यहां पर डी एन टरन्स का होना चीए अब करना चाहिए कि हमारा एक्स झायेगा एलवन से लेकर लवन प्लस। तक बोलो हां किसको चमका एक्स जाएगा 11 से लेकर इल बन था और यह एल था एक्स जाएगा 11 से लेकर 11 लेकर यह सर अब दूसरा तरीका क्या इसे करने का थोड़ा सा वेरियेबल चेंज कर ले मतलब मेरे को न अच्छा नहीं लग रहा है से लेकिन मुझे मन नहीं कर रहा मैंने का यह सॉलनाइड था यहां से एक्स डिस्टेंस लिया था मैंने काम करो काम करो यह एंगल ले लो थीटा यह आर है कहना इसे एक्स इस आर कॉट थीटा पेक्सी आर कॉट थीटा को सिकन्ट स्क्वेर थीटा दि थीट सूश्ट थीटा ओल है आफ और अनिविट इंटेग्राल प्यार मैंनेटिक फिल्ड नेट कितना हो जाएगा यह लंग टना कॉ ng नॉटária आर स्क्वेर एन बाई एल भी बाहर आ जाएगा नीचे का टू भी बाहर आ जाएगा अंदर बनेगा इंटेग्रल ऑफ डी एक्स अपॉन दिस होल पूरा तो डी एक्स को तो लिख देना माइनस आर तो यह से किन्सmost क्रों लुख वहर अ सक्वेर टीटा और नीचे जो पूरा है उसमें क्या बन गया एक्स्क्वें स्क्वेर की पावर 3 streaming बाइ ड्य गया आर सक्वेर कॉट्स क्वेर थीटा प्लस आर स्क्वेर तो यह आर चुवब स्क्वेर को सिकेंट तीटा को आया ना एक आर कटा और स्क्वियर बचा यह पूरा स्कुर्ण स्कुर्ण कॉसेकंट क्यूब यह बन जाएगा सांग दिखीटा थीटा की वेल्यू कहां से कहां तक जानी चाहिए यह बताओ थीटा ये है अब मैं ये कह सकता हूं कि जब जब एक्स की वैल्यू ये रही होगी तो थीटा की वैल्यू ये होनी चाहिए बूलो हाँ एलफा ले लो और बाद वाला जब एंड पे जब connect करोगे तो यह अंगल आएगा बीटा तो चैना इसे ठीटा शूड्ट गो फ्रम एलफा से बीटा जुब आया नहां साइन थीटा का साइन थीटा का सीटा का इंटिग्रल क्या होता है माइनस-प्लस स्थ जाएगा बोलो हां आंसर आ जाएगा कॉसबीटा माइनस कॉसल की कॉसल ले स्थ इस अपर इस लिख सकते हैं कैसे रटेंगे मैंने का ऐसे नहीं रटना जैसे मैंने लिखा है इसको जुगाड तरीके से रटेंगे एंड बाई एल को तो एक नया टर्म डिफाइन कर दो स्मॉल एंड स्मॉल एंड हो गया टर्ण्स पर यूनिट लेंद चलेगा गाइज और फिर कह दो म्यू नॉट एन आई ऐसे याद कर लो और अंदर वाली टर्म लिख दो कॉस बीटा माइनस कॉस एल्फा ओल डिवाइड़ बाई टू अब रटा जा सकता है इस फॉर्म में रेटेंगे हम कैसे रेटेंगे गाइज मू नॉट एन आई कॉस बीटा माइनस कॉस एल्फा बाई टू सही है ते यह ऐसी सफ्टू में यह रिजल्ट नहीं रटवाया हुगा कुछ और रिजल्ट रटवाया हुगा कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ यह इम्हें रटवाया हुगा इस ऐसुत Purnez नहीं अगर गल्ती इन रटवाया होगा असले तो या यह है ठीक है गाइस ओके चलो कुछ केसी करते हैं इसमें इसमें कुछ केसी करते हैं केस वन मिड़ पॉइंट ऑफ सॉलेनोड मिड़ पॉइंट ऑफ इसका मिड़ पॉइंट ले लो यह अब यहां पर एंड से कनेक्ट करने वाला पॉइंट ले लिया इस पह्ते हैं एलफाμέड यो मूत में होगा अगर एक इसलेनी हैं तो एक एंगल अगर ऐलफा वरगा तो दूसरा एंगल ट्वनटी माइने सेल्फा होगा बात समझ में आया कि 10 नखेल गया धारेक्शन कैसे सोके डारेक्शन उसके साप से सोचनग जैसे इसने करेंट भी जा जूआ तुए अ Сब्लum आधनी क्या है कि तरफ होगी आइसे करोगी राइट की तरफ होगी ना सब्सक्राइब एक्षिस से एंगल बनता है वे पाले था तो यह भी एक्षिस से लिया था नहीं लिया था पाय तो यह ढ़्यों दोनोसलोगे टो लोगे के निया है समझने के बाहाई के पालेस अंगल करे बाई चे इन विए समझे और डारेक्शन के आऊगी ऐसे करो रिंग के अंदर करेंट ऐसे बेज़े तो एक्सिस पर कैसे होगा हम की डारेक्शन में होगा आया ना टो आंसर क्या आएगा मुण नॉट एनाई मूण नॉट एनाई कॉस एल्फा मैनेस कॉस वनेटी माइनेस एल्फा होल डिवाइडिड वाइटू क्या जाएगा गाइज मुण नॉट एनाई कॉस एल्फा बोलो हाँ चमका यारी स्कूल वाला रिजल्ट तो अभी नहीं आया मुण नॉट एनाई मैंने कहा था स्कूल वाले म्यूनट एन भी बोलते हैं मैंने कहा रुख जाओ केश टू करो मेड़ पॉइंट आफ थिन सोलनोइड थिन सोलनोइड अगर होगी पतली पतली गाइस एल्फा क्या हो जाएगा टेंडिंग टू जीरो डिग्री बलो बलो हां नियुक्त तो क्या पर जाएगा कॉस्ष जीरो बन हो जाएगा तो आंसर क्या वन गया मिन आया ना तो वा जानते ओ लाग जा दो थिन शॉलांट बोलो या फिर उनीस आर्ट लिए लांग लांग9 के अंदर फील्ड bleach एकटना नाय क्झये लिख अजब्कि यह गलत आप लिखाइश थिले Κयस थे ले लेते हैं एज ऑफ सॉलेनोइड में क्या होगा एज मतलब यह वाला पॉइंट एक एंगल तो यह हो गया एल्फा मान लो और बीटा यह एक एंगल हो जाएगा नाइन्टी बोलो हां यह बन जाएगा मियू नॉट एनाई कॉस एल्फा बाइटू आया ना चलेगा और एज भी हो थिन सॉलेनोइड एज ऑफ थिन सॉलेनोइड कितना वाजाएगा मियू नॉट एनाई बाइटू ओके एक चीज और मैं गुरूप एक मैसेज मारूंगा तो गाइज एज ऑफ थिन सॉलेनोइड कितना हो गया मियू नॉट एनाई बाइटू हो गया गाइज गॉट इट और नॉट आया ना मतलब इसमें ऐसे देखो सॉलेनोइड बना दिया हम ने एक्सेस वाली तो ऐसे होगई बोलो हां डारेक्शन यहीं ना यह एक्सिस वाली है लोज लूप सिर्फ बार मैंगेट जैसी अवे यह नहीं होगई याश्व बार मैंगेट में यह साउथ पोल होता है यह नौर्थ पोल लुटा है यह ना जिस वाले इस टेक्निकली बिहेविंग लाइक बार मैंगेट वेर दिस इस दा साउथ पोल बार मैंगेट इन दिस लाइक दा नौर्थ पोल बार मैंगेट हाया ना और बाहर हमारा ऐसे गूंग के आड़ी है किसको चमक गया अब अंसे आटी वाले क्या कह रहेंगी अंदर यूनिफॉर्म है अंदर यूनिफॉर्म है कितनी दूर और यहां पर आते यहां पर पास पास थी यहां पर दूर होती आदि खुलती जारी है मैंने गलत बोल रहे हो इवन आंदा तब भी यह अधी हो जारी है यहां पर आते हैं ते मिव नॉट एनाई बाए टू किसको चमक रहे है कि इवर इन तकेस ओफ एंची आइटी वाला इसमें वो कह रहे है आईडियल सॉलनुएड है इवन इन दे केस आईडियल सॉलनुएड वन यू गो तो दा एज ऑफ सॉलनुएड दे मैगनेटिक फिल एक्टुली बिकांज हाफ वाइड और नॉट एंज पर आते हुए किसको चमक चमक याई यह से एस सर गॉट इन वीगूट इन एक चीज़ कर सकते हैं एक चीज़ कर सकते हैं सॉलनॉइड को पकड़ा ऐसे मे कर दिया ऐ कैं कर दिया मैंने तौर रैट बनादी क्या बना लिए घंस अगया सा अधुड बना दिया चला जाएगा फिल आह proposed अब पूरा पूरा नोदीया उषकोज को जोड़ दिया मोड दिया ऐसे बना दिया कि तो इसमें मैगनेटिक फीलम यह कह सकते हैं कि अंदर ऐसे लूप बन जाएंगे ना बोलो हाँ ऐसी तो हो जाएगी और अब क्या बोल सकता हूं कितनी हो जाएगी मुणोट एन इंट और अगर कोई कहीं कि वाट वाट इस एन वाट इस एन वाट इस एन अंदर वाला आर बाहर वाला आर इसमें इसमें करेक्शन जो करनी होगी मैं बाद में कराऊंगा कब जब मैं एंपियर्स लाओ कराऊंगा लेकिन फॉर्द टाइम बिइंग टॉराइड का थिन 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 तॉराइड थिन तॉराइड थिन वाट इवरीबड़ी गॉट इस तुम डाउट पूछ लेना या चलो करा भी सकते हैं डाउट तो वैसे भी पूछ नहीं पड़ेगा तो डाउट पूछ होगे इससे वड़िया मैं कराई दूँ तो मैं कॉपी पेस्ट करके दूए अब बच्चे ना पूरा का पूरा टाइम वेस्ट कर देंगे उस क्वेस्टन को करने में मैं कहा रहा हूं क्वेसाब से में कभी नहीं आएगा जो अब तक कराया ह जो आप जो क्वेस्टन करा रहा हूं उसके चकर में अपना कॉंफिडेंस खोने की ज़रूरत नहीं है यह कुश्चन है पड़ा यह कुश्चन नहीं हो गया स्क्वेर लूप ले लिया स्क्वेर लूप ले लिया करेंट ऐसे जा रहे है और कहां पर पूछिए मैगनेटिक फील्ड थ्रीडी में यहां पर पूछिए एवरीबड़ी गॉट इट वर्शन समझ में आया नहीं आया इस शुड़ाइए इस शुड़ाइए झाल थीक है ऐसे है इसके बाद यह हो गया यह हो गया बी दी और सी और करंट ऐसे जा रहे है यह एल है और यह डिस्टेंस एक्स है पी पॉइंट पे मैगनेटिक फील्ड निकाल लिए बिटा सिर्फ ए बी के बारे में सोचे पहले एक बार एक बी के बारे में यह बी क्या चीज़ है यह बी क्या चीज़ है फाइनाइट वायर है फाइनाइट का वायर के कारण मैगनेटिक फील्ड निकालने किसी पॉइंट पे आच्छा चीज़ निकालने पड़ती है फार्मूला बताओ मियून टाइबाइट वायर कॉस एलफा प्लस बीटा बाइट वायर वायर बोलो हां एलफा बीटा होता है उस वायर को उस पॉइंट से कनेक्ट करूं तो अंदर जो एंगल बनाता है तो क्या मैं यह कह सकता हूं पहले तो तुम ए और बी को पी से कनेक्ट करो हाँ या ना ए और बी को पी से कनेक्ट करो ऐसे क्या मैं कह सकता हूं यह एंगल एलफा होगा और यह एंगल बीटा होगा या है मैं यह सकता हूं यह प्ले करेगा चलेगा आख और मैडेटिक फिल्ड की डिरेक्शन च्या होगी इदर देखो है ठी हाथ की तरह हाथ की तरफ एबी के अलॉंग थंब करो और ऐसे करो क्या मैं कह सकता हूं मैगनेटिक फील्ड की डिरेक्शन यह होगी इससे 90 डिग्री पे आया ना मतलब यह अगर एंगल थीटा है तो यह एंगल थीटा होगा आया ना क्याम कहा मैं यह का सकता हूं b e d e d वाले के काणन ऐब सिंदे सी डीस डी डीडीटू सी वाले के वालेकी कारण ऐसे होगे अगर फिल कि अगल मैं के सकता हूं फॉर ऻीशन थीटा अंसर उना चाहिंए आनृट फिल्ड डी आलॉंग along the axis 4B sin theta बोलो हां this should be magnetic field in it everybody got it yes sir 4B को क्या लिक सकते मुनोट आई अपॉन टू पाई आर आर को क्या लिक सकते हैं हो जाएगा तुमारा एल बाए टू का होल स्क्वेर प्लस एक स्क्वेर का अंडर दरूट बोलो हां मुन टाई बाई टू पाई यार ट्वाइस बाई टू ऑफ कॉस एल्फा इंटू साइन खीटा किसको यह चमका गाईज आया ना अब जरह यह बता दो पॉस एल्फा निकल जाएगा पॉस एल्फा कितना होगा पॉस एल्फा इस वाले ट्राइंगल से निकलेगा पॉस एल्फा हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेनियूस अब बेस तो यह हो गया एल बाई टू डिवाइड़ बाई हाइपोटेनियूस हाइपोटेनियूस हो जाएगा अंडर दा रूट आउफ ३ाहाँ स्कुेटा प्लस एल्फोटेन ऑरर स्कुेटा को अलग से लिख देना निए स्कुेटा इस ट्राइंगल से साइन ठीटा हो जाएगा एल बाइट टू डिवाइडिड वाइग अंडर दा रूट आफ एल स्क्वेर बाइफ फॉर प्लस एक स्क्वेर क्वेश्चन इस ओवर गाईज क्वेश्चन इस ओवर यह बात लगए फिफ्टी परसेंट को समझ में नहीं आया है मैंने क्या किया है कि रिवाइंड करके देखना आया है समझ में नहीं आया है आगे ना पहले लिख वालो लग भी रहा होगा देखके कि नहीं आएगा ठीक है आगे बड़े न्यू टॉपिक एबरिबड़ी न्यू टॉपिक हमने कहा था मूविंग चार्ज के कारण मैगनेटिक फील्ड बनती है नहीं बनती है मूविंग चार्ज मूविंग चार्जीज अल्सो प्रोड्यूस मैगनेटिक फील्ड बोलो हां फॉर्मूला क्या बनाया था मू नॉट क्यू बाए फोर पाई वी क्रॉस आर अपॉन आर वेक्टर के मैगनी क्यूड का क्यूब ऐसे मान लो अब कोई कहें कि हमारे पास लाइस में का कॉश्चिन लाइस में का वश्चिन मानलो हमारे पास यह पॉइंट चार्ज एक्यू इसकी वेलासिटी है वी और यह रेडियस है आर इसमें चक्कर काट रहा है वाट इस दा मैगनेटिक फील्ड एट सेंटर वाट इस दा मैगनेटिक फील्ड एट सेंटर करो गाइस क्वेश्चन हो गया यह पोजिशन वेक्टर ही हो जाएगा कि अधिना हो जाएगा मिउनॉट क्यूँ वाइफ पाई वी पोजिशन वेक्टर का मैगनिक्यूद रेडियस साइन नाइन्टी वी क्रॉस आर हो जाएगा आउट अप दा प्लेन अपॉन आर का क्यूब हाया ना कितना हो गया मिउनॉट क्यू बाई फोर पाई आर स्क्वेर इंटू वी बोलो हाँ यह सर्थ यह सर्थ इसको अब सोचने का दूसरा तरीका बता रहा है दूसरा तरीका क्या करो इस सिचुईशन को मानू कि एजज इफ एक रिंग है और रिंग में करेंट जा रहा है आई कि अब आई कितना होजाएगा क्यू अपॉन टी कि हो जाएगा टाइम ओफ वन रिवलूशन टाइम ओफ वन रिवूशन आइवरेज चकरेंट यहीवाए नहीं होगा करेंट एवरेज केन भी थॉट आफ एस क्यू बाए टी और टी को क्या लिख देंगे गाइज तू पाई आर पॉन वी बोलो हाँ अब यह बता दो इस करेंट केरिंग लूप के कारण सेंटर पर मैगनेटिक फिल्ड क्या होती है मुनोट आई बाई 2R मुनोट आई बाई 2R हाया ना यह ना यह लिए मुनोट बाई 2R और आई कितना हो गया क्यू अपॉन तू पाई यार बाई भी बोलो हां चैने चैने से देट इस तो सब्सक्राइब को समझ में आगया अच्छे से तुम समझ नहीं रहे क्या करेगा वह वह पंगे लेगा इन्फेट एंसी आर्टी के अंदर सॉल्ड कोश्चन है यह क्या कोश्चन है हमारा हाइड्रोजन लाइक दे दिया लीथियम टू प्लस तो जैड की वैल्यू तो हो गई इसमें इसके एन इक्वल टू वाले और्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन चक्कर काट रहे हैं फाइंड मैगनेटिक फील्ड एक सेंटर ऑफ नूक्लियस वच्चे गहारे हैं हद हो गई इलेक्ट्रॉन है इसका चक्क्र काटेगा विलास्टी वी होगी रेडियस और हो जाएगा पहली बात तो यह अगर ऐसे चक्क्र काट रहा है त और करेंट हो जाएगा चार्ज अपॉन टाइम हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड और इसके कारण मेगनेटिक फिल्ड हो जाएगी अंदर की तरफ और मेगनेटिक फिल्ड हो जाएगी यह नू नॉट आई अपॉन टू आइगी मून आइट व्ट और आए को लिख दिया ईवी अपॉन टू पाय आड तो वही आगए जो पहले आ है लेकिन इसमें एक फरक आजाएगा क्या फरक आगे जाएगा आप वेलास्टी की जगें लिकोगे विम एन विलास्ति की जिगें लिखो जो कि आता था या ट्वींट Wongám एन टू टेन्की पावर सिक्स किन टू जै बाइण वाई- मीटर पर सेकट्ड याद आया आरेस आरेन हो जाएगा पॉइंट फाइव थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टेन एंट स्क्वेर बाइज एड मीटर हाया ना कि बच्चे कहेंगे ओके कि क्या हुआ गाइज पंता अजय क्वेश्चन आ जाएगा ना मेरे से मत कहाना कि सर आपने कराया नहीं तो मैंने सब कराया ता मैंने सब कराया तो याद हो रहेगा भूल जाओगे अरे लिख लिया हो तो बता दो आगे बढ़े तुम सोच रहे हो मैं सॉल्व करूंगा नो वे टेपर में सॉल्व करते रहना क्लास के बाद सॉल्व करते रहना कि यह देख लिना मैंने सही लिखा है नहीं लिखा मेरे को डाउट सा हो रहा है कि यह सई लिखा है कि यह सई इसका मतलब तो यह हुआ कि मैं मैं आटो पाले कराता हूं तो सब्सक्राइब इंग्रेन हो गया आया ना कि I don't remember this formula कि आगे बड़े गाईज कि यह संस्कृति तुम्हारे नेट के साथ क्या हो रहा है भई सब्सक्राइब लाइट चली गए थे अभी तुम्हारा बैक अपनी है क्या नहीं सर क्यों नहीं है भई लेक पोना बहुत जरूरी है यह क्या बना रहा हूं मैं यह रिंग के उपर चार्ज क्यों चिपका दिया रिंग के उपर चार्ज क्यों चिपका दिया बलो हां इसका रेडियस ले लिया इसको अपर डॉ सको एंगूलर विलॉस्टी उमेगा से खुमादिया इसका मतलब मैं कह सकता हूं आ किक्विललेंट टु सेंग यह इसमें करण्ट अई जा रहा है मोगहाँ क्यूत जाएंगा क्यू बाइए क्योंकि थीटा एकोल टू ओमेगा टी होता है ना और कोई यहां पर बैठके कहें कि चक्कर पूरा काटना है पूरा चक्कर काटना है तो कितना एंगल घूमना है तू पाई तू पाई शुट भी ओमेगा इंटू टाइम पिरियोड ऑफ बन रिबोलुशन एंगलर एगनेटिक फिल्ट सेंटर वेग्या हो जाएगी बाहर की तरफ कितनी हो जाएगी मियू नॉट आइट इसकी ओमेगा बाइटू पाई मियू नॉट आई बाइक टू आट बोलू हाँ कि एवरीबडी कॉट इट है कि इस सब्सक्राइब अब जैसे सब्सक्राइब ऐसे हो गया इसे का भाई बंदू कोशन भी हो सकता था वह यह कहें कि भाई यह रिंग ले ली इस रिंग पर चार्ज चिपका दिया कितना चार्ज चिपका था बएग्यू यह एक्सिस है यह रिंग है इस एक्सिस के अबाउट ओमेगा से गुमाती है हैं और यहां से पुर्ण टिस्टेंस पर आफ फिल्ड बता डो अजुआ और यह एक तरीके से किस चीज़ के बराबर हो जाएगी गक्रस करेंट प्लस आर स्क्वेर की पावर थ्री बाइटू चलेगा दा ओनली डिफरेंस विल भी आई की जगें लिख्या लिख देना चीए क्यू अपाउन टू पाई वाई ओमेगा बोलो हाँ कि यह जैंक सेंस और नॉट इसका कुछ महत्व है समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है मैंने यह किसी पेपर में देखा था और उसमें इंसेडेंट नहीं दिया वाथ पता है उसमें क्या किया फिर था एंड में उसने उसने लिखा था सी स्क्वेर इस वन भाई म्यू नॉट एपसालें नॉट होता है न भाई साब यह ने मैगनेटिक फिल्ड का अंसर दिया वाथा वन भाई ऐसे भी लिखावाथा और यार कि आगा इस तो इस तरीके से लिखा जा सकता है सपोज करो सपोज करो हमारे पास डिस्क है और डिस्क पर हमने चार्ज क्यों जिपका दिया रेडियस आ रहे रेडियस आ रहे और इस डिस्क को हमने एंगुलर विलॉस्टी उमीगा से घुमा दिया कि फाइंड मैगनेटिक फील्ड एट सेंटर फाइंड मैगनेटिक फील्ड एट सेंटर आप डिस्क गाइस कैसे करेंगे एनिबडी वह यह डिस्क है इस पर चार्ज चिपकाया गया है और इसको उमीगा से ऐसे गुमा दिया बोलो कैसे सोचना है हेलो अरे हो या नहीं हो कोई लिए इस एनिबडी देर यह सब्सक्राइब कैसे सोचा जाएगा डिस्क पर चार्ज चिपकाया गया है और इसको ऐसे गुमा दिया एक्सिस के अबाउट क्या इसको ऐसा सोचा जाए एक्स डिस्टेंस पर डी एक्स ठिकनेस की एक रिंग ले लो इसके अंदर मेग्नेटिक फील्ड निकालनी है सेंटर पर तो हम यह कह सकते हैं कि एक्स डिस्टेंस पर एक डी एक्स ठिकनेस की एक रिंग ले लो शेडिड पॉर्शन इस शेडिड पॉर्शन को फिर हम कैसे ट्रीट करेंगे हम यह कहेंगे यह शेडिड पॉर्शन एक तरीके से बराबर हो जाएगा एक करेंट केरिंग वायर के जिसका रेडियस हो जाएगा एक्स और जिसमें करेंट हो जाएगा आई आई कितना हो जाएगा डी क्यू अपॉन टू पाइबाय ओमेगा आई क्या हो जाएगा डी क्यू अपॉन टाइम पिरिएड बन रिवोलूशन डैट विटू पाइबाय ओमेगा आया ना यहीं कितना हो जाएगा डी कूअ क्यों हो जाएगा चार्ज पर यूनिट एडिया इंटू स्मॉल एडिया दिस लेंग इन्टू ब्रेड लेंट इन्टू ब्रेड थीक है यह वाला ओगे ना लेंथ हो गया टू पाइएक्स ब्रेड थो गई-DX एवाटिट इंटींट क्यों हो जाएगी बाहर की तरफ डी बी मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगी बाहर की तरफ डी बी बैट विल्क मियू नॉट आई by 2x mu not i by 2x यह हो जाएगा mu not i by 2x i की जगें क्या लिख दूँगा dq upon 2 pi by omega i की जगें लिख दूँगा dq upon 2 pi by omega और dq लिखना पड़ेगा dq को लिखूंगा charge पर यह unit area into 2 pi x dx किस को लग रहा है कि बच्चे बहुत बार भाका ही सालों से मुझसे कहते हैं कि सर्क magnetism वो चैप्टर है जहां पर जाके cuttings का सही मतलब समझ में आता है क्यों गाइज समझ में आ रहा है ना कि cutting करी हमने क्या कैसे सोच रही है अब इसका समेशन ले लो एक्स गोज फ्रम जिरो से लेकर आर तो हमारा आंसर आजाएगा अब आंसर तो मेरी ख्याल से लिखने की जरूरत भी नहीं कुदी कर लोगा आगे तो तू पाई से टू पाई कट जाएगा तो यह आजाएगा म्यू नॉट हो गया ओमेगा सिगमा भी हो गया अच्छा यह एक एक्स भी कट गया अपाउन टू तो सीधा आर ही बन जाएगा हाँ या ना सिगमा को एंड में चाहो तो लिख देना चार्ज अपाउन यू अपाउन पाई आर स्पेर चार्ज पर यूनिट एंगा चाहो तो अगर उसने हो सकता है क्वश्चन के अंदर सिगमा के टर्म्स में पूछा हो हाँ या ना कि गॉर्ट इडर नॉट एश्वाट आओ एक और करते हैं एक और करते हैं कि हमारे पास एक रॉड ले लिए और उसको इस एक्सिस के अबाउ इस एक्सिस के अबाउ एंगुलर विलॉस्टी ओमेगा से गुमा दिया कि इसका चार्ज इस पर क्यू है और लेंथ इसका एल एंगुलर विलॉस्टी ओमेगा से गुमाया है है magnetic фverseी निकालना है at point p magnetic field निकालना को माराड को गुमा दिया है क्या हो जाएगी के अ सच यहां से एक्स दिस्टेंस चारज हो जायेगा क्यू बाय LGBTQ ज़ेगा अब यह चारज ल्ग यह ऐसे चक्कष्ण काटे ड़िवा आसी बैच चक्कते गांसे ऐसे बानो है बाहिए एक रिंग है जिसका रेडियास एक से जिसका रेडियास एक सैंप्से और उसमें करिंट एवरेज कितना हो गया डीक्यू अपॉन टाइम ऑफ वन रिवोलुशन टाइम ऑफ वन रिवोलुशन हो जाएगा टू पाइबाय ओमेगा इसके कारण मैगनेटिक फील्ड डीबी हो जाएगी उपर की तरफ आया ना डीबी कितना हो जाएगा मियू नॉट आई बाइ टू आर सही है आई को लिख दिया क्यू बाइ एल डी एक्स यह तो हो गया डीक्यू अपॉन टू पाइबाय ओमेगा चलेगा जार यह कुछष्ट निए बताएं इसका मतलब निए मैने अभी बनाया था लेकिन आपनेट्ब इस फ्यूष्ट इंदर खडब बढ़ा जाएगी बोलो हाँ किसको दिख रहा है और लोग एक्स बन रहा बें इंटिग्रल और in ऐल अनल माइनिस जीरो नी हो जाएगा लामई जीरो क्या हो जाएगा बदाओ उसमें लिमिट भआ जाएग deal से लेकर किस किसको चमका जिस हालत में यह कुष्टन है उस हालत में यह सॉल्वेबल नहीं है ठीक है नेक्स्ट अब यह मत कहना कि ऐसा आ गया तो सर ने कराया नहीं था मैंने यह कराया था ना समझा दिया तरीका उसके बाद तो कुछ भी हो सकता है गौड़ीड और नौट हो गया कि गाइस के पेस्टर के टैस्ट रफ्ट हो नहीं थे कि वह लो है कि सबने देदिये कि कोई कुछ नहीं बोल रहा हो लगता है किसी नहीं दिये भाई सपोज करो कि सपोज करो कि ऐसे हैं कि चार्ज पर यूनिट एरिया है सिग्मा इसका मतलब क्या है यह हॉलो स्पियर है हॉलो स्पियर है इसका रेडियस है आर इसको एंगुलर विलॉस्टी ओमेगा से गुमा दिया कि फाइंड मैगनेटिक फिल्डेट सेंटर फाइंड मैगनेटिक फिल्डेट सेंटर एवरीबड़ी कैसे करा जाए गाए क्वेश्टन यहां पर एंगल थीटा पे दी थीटा सब्टेंट करने वाले एलिमेंट्स विल बी इन दे शेप अफ दिस रिंग का रेडियस हो जाएगा और जहां पर मैगनेटिक फिल्ड निकालनी है वहां से डिस्टेंस हो जाएगा आर कॉस्ट थीटा इसपे चार्ज हो जाएगा डी क्यू डी क्यू हो जाएगा सिगमा इन्टू लेंथ इन्टू ब्रेट लेंथ का रोल प्ले करेगा टू पाई आर साइन ठीटा और ब्रेट का रोल प्ले करेगा आर डी ठीटा और फिर हम यह कह सकते हैं कि यह एक ऐसे करेंट केरिंग रिंग की तरह बिएव करेगा जिसमें करेंट इधर जा रहा है कि आया ना करेंट की वेल्य हो जाएगी डी क्यू अपॉन तू पाई बाई ओमेगा अब हमें मैगनेटिक फील्ड निकालना है सी पे तो करेंट केरिंग रिंग के कारण एक्सिस पे फील्ड इदर की तरफ हो जाएगा बी और फॉर्मुला कौन सा लगेगा म्यू नॉट आई हर्स्क्वल्ड अब आर कॉंसा होगा डिडियस ऑफ रिंग वाला यह वाला अब हो जाएगा आ ऐन… अपॉन का क्या प्ले करेंगा화ई एक्स का रोल क्या प्ले करेगा आर कॉस्ट किसको बात समझ में आ रिए गाइस तो हम कहेंगे मैगनेटिक फिल्ड कितना बन रहा है कि कि इस दीबी कितना बन रहा है मुनॉट आई को लिख देना सिगमा तूपाइ आर साइन थीटा है इंटू आरडी थीटा अपॉन टूपाइ बैय ओमेगा सॺ कि मुनॉट आई हाई ये पूरा आई हो गया वीयॉण साइन स्क्वेर थीटा आर स्क्वेर साइन स्क्वेर थीटा ठीक है मुनोट आई आर स्क्वेर अपॉन टू एक स्क्वेर एक स्क्वेर हो गया आर कॉस थीटा का होल स्क्वेर रेडियस का स्क्वेर हो गया आर साइन थीटा का होल स्क्वेर तो आर कॉस थीटा का स्क्वेर प्ल आर स्क्वेर अपॉन टू एक्स रस्वेर स्वेर की पावर फ्री राइट इंटेग्रेटिंग इंटेगे इंटेग्रेटिंग टीटा गोस फ्रम जिरो से लेकर रबन एक देटी और टू थ्री पूरा कट गया तूपाई से टूपाई भी कट तो यह बन जाएगा मू नॉट सिगमा आर ओमेगा आर ओमेगा वाइटू यह बन जाएगा गाइस गॉट इडर नॉट अंदर इंटेग्रल बन जाएगा साइन क्यूब थीटा डी थीटा जीरो से 180 अब हमारे पास क्या होता था साइन थीट थीटा स्टीट है स्टीट थीटा मैंने पर साइन थीट थीटा साइन क्यूब थीटा साइन यूग थीटा इस थ्री साइन थीटा माइनस साइन थ्री थीटा डिवाइड़ बाइ फूर चलेगा इन्टु डी थीटा करके कर दो इंटीग्रेशन तो यह आ जाएगा थ्री बाइ फूर साइन साइन का आ जाएगा मेनिस कॉस मैनस कॉस्छत tentang माइनस कॉस वनेटी फिमानियस ऑप माइनस पास जिरो सिरो मिल्याए पहर माइनस वन बाई फॉर यह जैगा माइनस कॉसन मैनेस कास् थ्री Gwen Exercald बोलो हां कि रचप्रेटथ लुगा है प्लस वन हो गया यह यह प्लस वन हो गया और यह भी माइनेस माइनेस यह प्लस वन हो जाएगा और यह भी प्लस वन हो जाएगा तो यह खाएगा 확ro Geb Magnus तो यहां आ गया यह पूरा घट गया तो आंसर आ जाना चाहिए टू बाइट्री मू नॉट सिग्मा भारोंगेगा दन के एवरीबड़ी गॉट इट अब बोलो कि सर हो गया यह सार क्या वां महनत का फिल मीठा होता है नहीं होता है लॉट है खिल्ए लॉट ए το और अध मिलीट धीजर गुट सारव थे टूबस्व यहूपीं है नहीं है नहीं है वो वॉट किस्ट के जहां घ्ट झाल हो गया आंगे बढ़े गाइज लिखे पड़े हो क्या लिख रहे हो गर्मी इतनी आदा क्यों हो रही है हो क्या गया इस एसी को झाल हो गया कर लो भई पानी लिया तो यार इतने देर लगा रहे हो तो हो गया हो खुशन। हो गया हो दूँțiっと अः च्पशों हो तो है अइसा Baptist झाल झाल अब नेक्स टॉपिक पर आजाओ अब तक रिकॉर्डिंग हो रही थी क्या रिकॉर्डिंग पॉज नहीं परिदी मैंने एलो हेलो पॉज करना भूल गया था नेक्स टॉपिक नेक्स टॉपिक मोशन ऑफ मोशन वाफ चार्ज इन एक्स्टर्नल गैक्स टॉपिक फील्ड डॉपिक्त कि एक्स्टर्नल पीनेटिक फीड यहथ्यू नेक्सδώर्ण आई थी ना क्लास्ट एंच के अंदर फ्लैमिंग लेफ्त एंड रूल राइट एंड रूल अन। यह गाना लेफ्ट अंट राइट है र्यर्ट एंड था एक निबाड़ी ओए मुझे थे आता ही नहीं मुझे तो आता ही नी फोर्स उन चार्ज due to be external is given by q v cross be external मतलब अगर कोई charge है उसकी velocity इदर है और external magnetic field external magnetic field इदर की तरफ है तो force कितना लगेगा इस पे फोर्स लगेगा क्यू एक्यू वी बी साइन थीटा और डारेक्शन चाहोगी गाईज वी क्रॉस भी इंटु दा प्लेन फोर्स की डारेक्शन क्या हो जाएगी फोर्स विल बी इंटु दा प्लेन गाट इट और नॉट बोलो हां एवरिबडी इंटु दा प्लेन नी होगी आउट फटेन होगी ता कर रहा हूं मैं सो रहा था आउट फटेन अरे यार राइट फंटु लुए किसने याद दिलाए मुझे कौन ता जुट जगर आता था इस गॉट इस गॉट इस गॉट इस गॉट इस वह था तो विलॉस्टी ऐसे होता और मेगनेटिक फिल्ड बाहर की तरफ होता चार्ज ऐसे है अब डारेक्शन क्या होगी फॉर्स की वी क्रॉस बी कि दर की तरफ है राइट की तरफ येस कितना हो जाएगा क्यू वी बी साइन नाइन्टी क्यों भी बी साइन नाइन्टी चलेगा है अगर वी ऐसे है विलॉस्टी अंदर की तरफ है और मेगनेटिक फिल्ड इदर की तरफ है चार्ज क्यों है तो फॉर्स की डारेक्शन क्या हो जाएगी वी क्रॉस बी कितर की तरफ है डाउन्वर्ड्स अगें कितना हो जाएगा क्यू भी बी साइन नाइन्टी ऐसे है मानलो विलॉस्टी ऐसे है और मेगनेटिक फिल्ड अंदर की तरफ है और चार्ज माइननेस क्यूए enrich व्रिष अड़्ड चार्ज मैनेस क्यूए वी बनना चाहिए अब भी बनना चाहिए इधर की तरफ है लेकिन फोर्षंदर नहीं लगेगी फोर्ष इससे उल्टी डारेक्ष्ण में लग जाएगी कितनी लग जाएगी क्यू वी बी साइन किसको चमग्या गाइस तुम में से कोई ऐसा तो नहीं जो अभी राइट थम रूल या लेफ्ट थम रूल लगाने की कोशिश कर रहा है बता दो क्रॉस प्रोड़क्ट से सबसे हो रहा है नहीं हो रहा है कराऊं क्या वह राइट यह बताओ वैसे मैंने इसका जुबाड दिखा है फ्लैमिंग की जिए एक और चीज़ भी कर सकते हैं पता है राइट हैंड थपड रूल क्या बोल देते हैं राइट हैंड पाम रूल एल फिंगर्स कर दो तो पाम्ठी डिवी opin वीलश्टी कर दो वीलश्टी कर दो प्राइब फिंगर्स कर दो फील्ड में साभड़ रहा है राइट की तरफ बुलो हाँ बहुति कुछ निया कुछ निया बेवरी बड़ी से और बतादू आरे विलाजाटी कर दो थमम्ब में यह मैंने तरो तो फिंगर फिंगर आकी तरफ थपड़ बनाया विलास्टी ऐसे कर दिया फिंगर आउट आउट या ऑफ यह पलेन कर दिये आहां तुम्हारा पोर्स की त तो नीचे की तरफ नहीं है तो नीचे की तरफ ठपड़ रहे वाट इटर नाट इससक्राश। कर लो नहीं कि आ प्रॉब्लम क्या रहा प्रोस वाला इस लिए क्राशी तौकि तुम यह मत कर देना कि नेगेटिव वाले में क्या करना होता है जस्ट जो फोर्स आ रही है ना उसका उल्टा कर देना है ठीक है कि नहीं है बोलो हाँ यह यह जो आधिसाधा क्वेश्टेंज में वह चार्जी के जगह ना क्या बोलेगा एलेक्ट्राउन पर फोर्स पूछ लेगा तो वह सारा सारा उल्टा हो जाएगा हाँ यह ना ठीक है मैं यह कहा रहा था फोर्स कैसे डिफाइंड एक फोर्स इज क्यों वी क्रॉस भी इस फोर्स विल बिबी पर्पेंडीकुलर टू वेलोसिटी वेक्टर इस फोर्स विल बिबेंडीकुलर टू मेंग्नेटिक फील्ड वेक्टर क्रॉस्ट रॉडट ऐसी तो डिफाइन होता है बोलो हां क्या मैं इससे कंक्लूड कर सकता हूं कि ओल्वेज एफ डॉट वी विल बी जीरो बोलो हाँ योगी एफ और वी के बीच में हमिशा नाइंटी डिगरी होगा तो एफ डॉट वी क्या होगा एफ वी साइन नाइंटी हमिशा जीरो होगा नहीं होगा कि ओल्वेज किस को चमका यह एं एल्य आफ डॉट वी क्या होता इंस्टेंटेनियस पावर इंस्टेंटेनियस पावर इंस्टेनियस हां यह ना ऐसेठ्वड़ुब्के लेट युद टमरेट अब बचाब wannra rice ओवां पानामिशा जिरोंगा इसका मतलब वर्क डन हमेशा जीरो होगा और यार इसका मतलब मैगनेटिक फॉर्स क्या बक्वास करें पड़ा है कौन मेसेज मार रहा है मुझे किसको में प्यारी नहीं मैं यह कह रहा है कि रिट ऑव यह रहा हूं मैं यह कहना चाहरा हूं कभी वर्क डन नहीं करती लोन करती और यहां तो काइनेटिक एनर्जी रिमेंस कॉंस्टेंट काइनेटिक एनर्जी रिमेंस कॉंस्टेंट अगर काइनेटिक एनर्जी रिमेंस कॉंस्टेंट तो वाट रिमेंस कॉंस्टेंट स्पीड रिमेंज चेंज हो सकती है परन्तु मैगनीटूड चेंज नहीं होगा यह एज़त थ्यूरी याद कर सकते हैं कि मैगनेटिक फील्ड के कारण जो फोर्स लगती है उस फोर्स के कारण मुविंग चार्ट पहली बात तो वो रेस्ट वाले चार्ज पे लगेगी लेकिन जो हमारी या कूलंब लॉब वाली फोर्स है वो दौनों केस में लगेगी बोलो हां काइनिटिक इनर्जी हमेशा कॉंस्टेंट रहेगी यह एज थ्यूरी याद होनी चाहिए अब इसके बाद इस इंट्रोडक्शन के बाद टॉपिक चालू होता है टॉपिक अब चालू हो रहे हैं कि मोशन ओफ मोशन ओफ चार्ज इन यूनिफॉर्म एक्स्टर्नल मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म एक्स्टर्नल ऑफ जो यह फॉर्मूला है यह तो नॉन यूनिफॉर्म पे लगेगा हर इंस्टेंट पे बी अलग चेंज कर दूंगा अगर मैं तो भी डिफरेंट डिफरेंट फॉर्स लगेगी लेकिन फॉर्मॉला तो वैलिड हो गई ना बोलो हाँ क्यों वी क्रॉस भी होगा गॉट इट और नॉट भी यहां पर कॉंस्टेंट होना जरूरी थोड़ी है कभी बीवन है तो अलग फॉर्स लग रही है बोलो हाँ या ना यह सुर्ब लेकिन अगर हम वें कहा जाए कि यूनिफर्म एक्स्टर्नल फील्ड में कैसा मोशन होगा तो इसमें तीन बनेंगे इसमें तीन केस बनेंगे यह स्वान पॉसिंत में बंद बोच्विन सुरइड वीगू, पॉस्ट केस होगया जम एंगल बिट्विन विलऌस्टी एंटिक फीड्विल Windows 1 यह इंगल बिट्विन विलेडिक फेल्ड या तो जीरो है यह एंगल बिट्विन विलेडिक फिल्ड वनेट पिल्टी देग्री सब्सक्राइब चलता जाएगा यह स्ट्रेट लाइन में चलता जाएगा गौट इट और नॉट है सब्सक्राइब केस्टू केस्टू इसमें ओगया थीटा इकॉल टू नाइनटी डिगरी वाला इसमें यूनिफार्म सर्कुलर मोशन होगा इसमें यूनिफार्म सर्कुलर मोशन होगा यूसी एम दिखाता हूँ कैसे मान लो हमने फील्ड अंदर ले ली मान लो मैंने फील्ड अंदर ले ली यूनिफार्म है उनिफॉर्म है और वेलोस्टी उससे नाइन्टी डिगरी पर होनी चाहिए तो मैं इसे मान सकता हूं इस प्लेन में मान लो विटा फोर्स किदर लगेगी वी क्रॉस भी वी क्रॉस भी उपर की तरफ लगेगी फोर्स बोलो हां लगेगी या नहीं लगेगी इदर की तरफ को कितनी वैल्यू लगेगी इसकी क्यूवी भी बोलू हां सही है इसका मतलब फॉर्थ इदर लगेगी तो एक्सलरेशन भी इदर होगा यह बता दो यह एक्सलरेशन मेगनीटूड चेंज नहीं करेगा ना नहीं करेगा यह सिर्फ डारेक्शन चेंज करेगा तो उसका मतलब याद करेंगे मैंने टूडी टूडी मोशन कराते पर भीज़ी कराया था कि कभी विलॉस्टी ऐसी है तो excel शन ऐसे है उसके दो toו ले लेते हैं एक इसके अलॉंग एक इसके पर्पेंडी कुलर यह तूडी पाथ बोलो हाँ तुम यह बताओ थोड़ी देर बाद थोड़ी देर बाद यहां से चला गया यहां ऐसे करव में चला जाएगा समझ में आरी बात मुझे नहीं मालूम यह कर सरकल है लेकिन इसकी इसका वी तो सेम होगा बच्चे कह रहे सर वी क्यों सेम होगा मैंने का बेटा यूनिफॉर्म हो या नॉनिफॉर्म हो लेकिन जो फोर्स लगेगी वो वेलास्टी के परपेंडिकुलर लगेगी हमेशा हर इंस्टेंट पे इसका मतलब वो वेलास्टी के मैगनिटूड को चेंज नहीं करेगा तो क्या मैं कह सकता हूँ यहां पर भी वेलास्टी का मैगन निर्फ भी सेम होगा क्यों बी दो कॉंस्टींट बोला है यहां पर जो भी था इस पॉइंट पर जो बी था वही भी इस पॉइंट पर एक यह रहा तो इसका मतलब मैं गाल्य कर सकता हूं रेडियस ऑफ करवेचर भी सेम होगा यह तो ये जो आप पेंडिकुलर है कि यह दोनों केस में सेम हो रहा है अध Bass Bass कैना काने केंगूड डिस वर अफ मोशन इस युनिफार्म से खुल रोशन कैसे प्रूफ किया मैंने बच्चा कैसे आपके ते आया कि यह circular motion होगा मैंने का circular motion इसलिए होगा क्योंकि हर instant पे ए परपेंडिकुलर constant है तो इसका मतलब v square by r constant है v square by r constant है तो वी तो constant है तो radius of curvature constant है तो इसका मतलब कौन से कर्व में radius of curvature constant होता है circular motion में am I right guys? किस-किस को चमका है यह? Yes sir मुझे लगता नहीं कि कोई कोई ऐसे पढ़ाता है वो सिदा बोल देते हैं कि भई देखो ऐसा है यह रहा magnetic field यह रही velocity सबसे पहले force क्या लगा वी क्रॉस भी इधर की तरफ फोर्स लगेगा बोलो हाँ इसका मतलब यहां कहीं center of circle आएगा यहां कहीं center of circle आएगा और हम यह कह सकते हैं कि यह इस ऐसे सर्कल में चक्कर काड़ेगा चलेगा यहां पर acceleration कितना होना चाहिए centripetal acceleration होना चाहिए वी स्क्वेर बायार और फोर्स कितना आ रहा था क्यू वी भी तो हम कहेंगे क्यू वी वी इस एम वी स्क्वेर बाय आर तो रेडियस आफ सर्कल आजाएगा mv by qb mv by qb अगर question के अंदर m दिया था वी दिया था क्यू दिया था और वी दिया था तो रेडियस निकाल लेना mv by qb फील आ रही है अगर विलॉस्टी बड़ी करूँगा तो सर्कल का रेडियस बड़ा हो जाएगा बोलो हां येस शायद फील भी आनी चाहिए क्योंकि अगर तुम विलॉस्टी जादा कर दोगे तो इसकी टेंडेंसी होगी स्ट्रेट लाइन में जादा जाने की तो इसका मत मुमिन्टम जादा हो जाएगा न मुमिन्टम हैंना में वी दुक्ण जाएगा सर्क्ल में चकर काटने का टाइम कितना होगा तो tutti bırak on G क्या में ये कह सकता हूं दौनों ही केस में वेलॉस्टी जदा करो कम करो टाइम ओन रिव्विलूश neighbor सेम रहेगा वह बिलॉस्टी और रेडियस के इंडिपेंडेंट है हांना और बहुत वार-ध्यान रखना क्वेश्चन हो के अंदर स्पेसिफिक चार्ज बोल दे बहुत जो को बोलते हैं वह बोलो हां specific चार्ज बोलते हैं से कैमेस्ट्री में बढ़ाओगा एक टो मिक फ्रेस्टीर में की तो संवे चार्ज क्यों वाहत बार क्वेस्टनों के अंदर वह उर एम अलग से नहीं देथा वह क्या बोल देता है स्पेसिफिक चार्ज ऑफ बॉडडी इतना चार्ज पार्टिकली इतना गॉट इट और नॉट यूब आयम का रेश्यू दे दिया अभी बोलते बॉलते कई बर कि इस इंडिपेंदेंट आप वेलोस्ती एंड टाइम ऑन ड्रेवलुशन इजिए इंडिपेंदेंट आप विलास्टी एंड रेडियस यह सब चमक गया यह नहीं चमय गया अब टिट और नॉट यह अगर Greek इन अगर ड़े इसमें अगर मैं चाहूं तो एंगुलर विलॉस्टी की बात कर सकता हूं क्या एंगुलर विलॉस्टी क्या हो जाएगा वी इकल टू आर ओमेगा तो वी बाय और हो गया ना यहां से निकल जाएगा ना वी बाय आर कितना आ रहे हैं कि यूबी बाय एम यह एंगुलर विलॉस्टी होगी ना तो क्या मैं क्या सकता हूं टाइम आफ रिवुलूशन को ऐसे भी सोच सकते थे टू पाई बाय ओमेगा तो वह कितना हो जाएगा टू पाई ओमेगा हो गया क्यूबी बाय एम बोलो हाँ हो एगई है किस को चमघ्या गाइस है दिस ऐसे इस hydra कियों फ् Expectant होता है क्या मौर्टेंग वे सेंटर इक अरफ स्रक्रपी मौर्टेंग दांट दांटर वीटर वत 1 1 in 1000 आफ होता है सब्सक्राइब का इंड आप मोशन इस हर्ड काइंड आप मोशन इस एक में अभी मैं इस पर क्वेश्चन करा हूंगा कम से कम भी साथ आट दस हो सकता है ठीक है तो वी केरफुल पहला मैंने कराया था स्ट्रेट लाइन मोशन जब हमारा विल्कीन मैंनेटिक लो टे और दूसरा होताय जाएं तुस यूिनीफर्म सेकूलर मोशन ईं और तीसरा हो जायएगा बलज जब मैंनेटिक धि Sage इं कैसे सोचो केस थ्री मैगनेटिक फील्ड ऐसे है कि मान लो विलॉस्टी ऐसी है कुछ एंगल थीटा पर इस विलॉस्टी के दो कॉम्पोनेंट ले लो एक ले लो वी कॉस्ट थीटा एक ले लो वी साइन थीटा सबसे पहली बात पूर ये बताओ फोर्स उन से वाले के लगेगा ये मैगनेटिक फील्ड है का मैं कह सकता है हुँ वी साइन खी थीटा के कारण लगेगा अन्दर की तरफ अब पोढ़ो हां主ट रही यह वी साइन ठीटा क्रॉस भी कर दो अंदर की तरफ लगेगा तो बेटा वी कॉस ठीटा को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ इसको थोड़ी देर के लिए भूल जाओ भूल गए अब ये बताऊ सरकल कैसा होगा किस-किस को दिख रहा है कि सरकल सरकल कुछ इस प्रकार का होगा अंदर की तरफ फोर्स लगा यहां पर सॉलिड होगा ए पर फोर्स को चमक गया अंदर की तरफ होगा सेंटर अब यहां पर यहां पर हम कहते हैं एम वी स्क्वेर बाई आर एम वी स्क्वेर बाई आर इस क्यू वी बी करते थे बोलो हां यह वी की जगे कौन सा विलॉस्टी ले लोगे वी पर पेंडिकुलर ले लोगे यहां पर भी पर पेंडिकुलर होगा यहां नियुक्त कि दौनओ जरुआप होगा आर ना वहीं जो सेंतरीपिटल एक्सेलरेशन ना चाहिए विलूब वाली ओनी चाहिए या ना भी परपेंडिकुलर स्क्वेर बाइर वाट टो यह वाला रेडियस निकल के आ रहा है यह वाला जो रेडियस निकल के आ वह रेडियस कितना आजाएगा अब पर पेंडिकुलर बाइक क्यू भी बोलो हां टाइम ओफ वन रिवोलूशन क्या हो जाएगा तू पाई आर अपॉन वी नहीं होगा वी पर पेंडिकुलर हो जाएगा बोलो हां कितना आ टू पाई एंबाई क्यू भी यह भी समझ में आ गया अब बेटा यह बता इसका मोशन ऐसा होना चीए था ऐसा होना चीए था किस परकार का एसे सॉलिड गया, एसे गया, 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 गया गया, फिर वापस आया, ऐसे आया लेकिन इतनी DER में X-axis के लॉंग, मैजनिक फील्ड वाली J-C-Airl भी तो डिस्प्लेस हो जाएगा नहीं हो जाएगा, मेरी शकल देखो, मेरी शकल देखो लेकिन ऐसा होगा नहीं यह जानते हो ऐसे जाने की जगह इसे चला जाएगा क्योंकि यह वी कॉस्ष थिटा के साथ भी तो डिश्कलेश होता जाएगा बोलो हाँ याज अ छूंद को आद एक निकली देखा जाए तो कैसा होगा बच्ची सोचरे क्या बना दिया सर ने आया ना एक पूरा चक्कर काटा तो वो यहां आ गया था क्या मैं कह सकता हूं इसको पिछ देंगे कष और इस मोशन को क्या बोल देते है है ऐनिक होता यहाडिकल मूचन इसको लिकस बोल देते हैं सुना है कभी डिने में होता है कि हम rescue और इसको पिछ बोल देते हैं पिछ कितना हो जाएगा वी पैरलल इंटु टी वी पैरलल कितना हो गया वी कॉस थीटा इंटु टी कितना हो गया टू पाई एम बाई क्यू बी एवरिबड़ी गॉट इट और नॉट वहां कुछ-कुछ समझ में आ गया डाइज आया है या नहीं आया है ना एवरिबड़ी प्रभाकर समझ में आया है तीन केस करा दिये मैंने आओ इस पर कॉश्चिन कर लें आब कुछ-कुछ यहां पर पात अच्छे से समझ में आना चाहिए इस पात के उपर बेस्ट क्वेश्चन बन जाएंगे इस पात के उपर बेस्ट क्वेश्चन बन जाएंगे हो गया है इस पर स्टेंडर्ड क्वेश्चन तो कई बार ऐसे होते हैं कि ऐसे कर दिया अब कह रहें कि मैं यहां पर चार्ज क्यों है मास एम में इसको विलॉस्टी ऐसे देजी इसका मोशन कैसा होगा ज fingerprints अक्रोप यहां और में यहां पर मैंने करेटिक फेल्ड और यहां पर मैंने क् विल्ड एक दम दम नहीं थी तब तो यह जैसी स्ट्रेट लाइन मोशन करते करते जैसे में एम्ः में बेलाजटी यह सब्से पहले आप तुम्हें समझ में आना चाहिए वेलास्टी इदर की तरफ at another की तरफ है कोन सा केस है यह कि केस wasp होना चाहिए सरकल सरकल का सेंटर कि अधर की तरफ होगा वी क्रॉस इक करोगे तो फोर्स किदर लग रहा है ऐसे तो इसका मतलब इसके अलॉंग आर डिस्टेंस पे सेंटर ले लो यह सबसे पहले मैंने का था सेंटर फिगर आउट कर ले था रेडियस की वैल्यू आ जाएगी एमवी वाई क्यूबी इसका पाथ कैसे हो जाएगा सेमी सरकल उसके बाद यह स्ट्रेट में पाथ ऐसे चला जाएगा बाद में यह स्ट्रेट लाइन मोशन पर चला जाएगा को पर चमक गया सबस्यादा इंपॉर्टिंट क्या हुआ यार सेंटर फिगर आउट करना सेंटर कैसे निकालोगे सबसे पहले फॉर्स निकालो फॉर्स निकाल के फॉर्स की अलॉंग आर डिस्टेंश पे बना दो बलो हां इसको चमका है यह सब इसके बाद वह कुछ भी पूछ सकता है इसके बाद वह यह भी पूछ सकता है इसके बाद वह पूछ सकता है कि रेडियस कितना होगा मैंने कह दिया इसके बाद वो यह कह सकते है, मैगनिटिक फिल्ड के अंदर इसका एवरेज विलास्टी कितना होगा? इसका एवरेज विलास्टी हो जाएगी, displacement upon time, displacement upon time, डारेक्शन क्या हो जाएगा? उपर की तरफ क्या होगी ये displacement हो जाएगा. displacement हो गया, और टाइम क्या बोलोगे टाइम हो जाएगा पाई भाई ओमेगा क्यों पाई बाई ओमेगा नी यहां से यहां तक का अगर कोई मुझ से टाइम पूछे तो हम कहेंगे कितना एंगल घुमाई ये पाई घुमाई ना तो पाई इसी कल टू ओमेगा इंटू टी करूँगा या नहीं करूँगा तो टाइम इंसाइड दे मैगनेटिक फील्ड हो जाएगा पाई बाई ओमेगा बोलो हाँ सही के नहीं है असो कि इसे कहते हैं मत्लब प्रियां करेते हम अब कि मैं एक्सेलरीशन जाएगा एश्ट अवरीच इक्सलुर्यशन-विल्सम्राइगा चेंप डिर्क्छेंड ठींविसे ए जाए एगा तूवी बइटी बलो हाँ किं इसको चमका हो एवरीबडेडी अगला दो क्वेशन कुद कर लोगे करो इधर देखो मान लो क्वेश्चन है यह था मैगनेटिक फील्ड बाहर की तरफ और ऐसे आया ऐसे जा रहा था यह और यह एंगल था थीटा यह चार्ज स्था क्यू मास्था एम आयाना कि इसलिए ताइम इन्साइड मेगनेटिक बिता ताइम इनसाइड नेटिक फील्ड तो यह अलब खुचे करो टाइम इनसाइड दा मेगनेटिक फील्ड सबसे पहला स्टेप क्या होता है मैंने कहा भी था सबसे पहला स्टेप क्या होता है बॉलॉइटिवेक्तर इधर है ग premium होईत्क ये इसके अंदर गया इधर इल्हस्टी और um intensity बाहर की तरफ है ऑनिट अदर नाइंटी लिग्री है यह निंग् pero do अगर अगर बाहर की तरफ तो एंगल बीटवीन वेलोसिता है इन मैइनीटी डिग्री है या नहीं आए कि कि चमका और वी क्रोस बी करूँगा सबसे पहले तो फॉर्स निकले की तरफ ऐन का फॉर्स निकले की तरफ पर और फॉर्स अगर इधर की तरफ निकले तो इधर की तरफ आर 시कुर्स डिसेंस कंपस उठाओ और कंपस उठाके एक सरकल बना लो चलेगा नहीं चलेगा ये हमारा टेंजेंट है यह हमारा लाए ये एक पॉइंट होगया और ये सरकल बनाना है में आया ना तोड़ा तना अच्छा कि नहीं बन रहा है मेरे से किसको चमका यह ऐसे जाएगा यह ऐसे जाएगा यह ऐसे चला जाएगा किस-किस को यह समझ में आ रहा है कि मेजर और मेगनेटिक फील्ट के अंदर होगी मेजर आर्क मेगनेटिक फील्ड के अंदर गॉग इविए कि यह एंगल एल टीटा है कि अलजि कर लेते हैं घण suspension 알아 pedir सुन्सा अध्या कि है यह चैनल ने और एसिता कैंट आ economy गाइमम खायर है यहां से इदर पर्पेंडिकुलर गिरा दूँगा यह आर है यह 90 माइनिस थीटा है और यह बीटीट ओजाएगा फिर यह 90 माइनस सीटा हो जाएगा यह भी थीटा हो जाएगा एंगल सब्टेंडिट कितना हो जाएगा कुछ दिन पहले पेपर में आया था उसमें के उसने कहा था उसमें डाइग्राम भी नहीं बनाया था उसकी जगे क्वेश्चन में बोला कि अब पार्टिकल एंटर्स यह वाला यह वाला वेलॉस्टी का यह वाला इंगल तो तुम्हें तो चेंज हमा कराएग कि यस उसके बाद क्या मैं कह सकता हूं टाइम इंसाइड मेगनेटिक फील्ड हो जाएगा टू पाई माइनस टू थीटा अपॉन ओमेगा और क्या हो सकता है डिस्प्लेस्मेंट लेट्स गूंट टू आर साइन थीटा नीचे की तरफ अपन टाइम कर दूगा तो जहेगा बेलास्टी एवरेज अच्चा कहेंगे यह क्या कर दिया सर के क्या होता है डिस्प्लेसमेंट टाइम डिस्प्लेस्मेंट हुझा जएग आर साइन थीटा और विलॉस्टी में चेंज कितना आया है पहले विलॉस्टी थी ऐसे और फाइनल विलॉस्टी है ऐसे कि फाइनल माइनस पॉप यह तो क्या जाएगा इधर के तरफ ठीटा आया ना एक्सल्रेशन एवरेज कि तना हो जाएगा एक्सल्रेशन एवरेज हो जाएगा लेफ्ट तरफ थो एप अपन टी में कि टिए डन गाईज एवरपरी गॉट-ड्यक्त चौब कि गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन सपोज करो कि सपोज करो मैगनेटिक फिल्ड अंदर की तरफ है और विलॉस्टी ऐसे है फिर यह एंगल थीटा दे दिया इस बार क्या करेंगे चार्ज क्यों है मास एम कि मैं जिस में कैं माइनर आर्क मेजर सबसे पहला पार्ट क्या होता क्वेश्चन का कि सेंटर निकालना तो वी ऐसे है डि ऐसे है क्रॉस प्रोडट्ट लो वी क्रॉस वी लेंगे तो फॉर्स ऐसे लगेगा तो सेंटर यहां हो जाएगा हाँ या ना रेडियस यह हो जाएगा यह टोटल नाइन की डिग्री होगा और ऐसे सरकल बनेगा लेकिन यह बात अलगे यहां पर यह फिर स्ट्रेट लाइन में चला जाएगा गॉट इट और नॉट संका कि यह वाला एंगमरा थीटा था यह तो यह हमारा इंटी BAR UP अब यह हमारा अर प्रेंडी कुलर गिराहूंगा यह 90 माइनस थीटा तो यह घृटा हो जाएगा तो यह जाएगा यह i हमारा चिवर नॉट-ई को जाएग तो इवर्एवड़ि बड़ी तो यह जो सरकल घूमा तो एंगल कितना एंगल घूमा यह टू थीटा गूमा तो टू थीटा बाय ओमेगा इस इस दा टाइम इट स्पेंड इंसाइड दा मैगनेटिक फील्ड बाकि तुम तुम कर लोगे बोलो हाँ एवरिबडी येस वा दूसरी तरह के क्वेश्चन क्या होते हैं एक तो यह ऐसे पूस्टन होगे और इन्हें में केस लग रहा है केस थ्री नहीं लग रहा है गलती से भी यह मत सोच नहीं है यह हलिक्स वाले कोश्चन ने थीटा देखा और है लगा दिया और भाउंडरी ए सब्सक्राइब करें एक और विराइटी ओप क्वेश्चन अब जैसे सब्सक्राइब एक और विराइटी ओप क्वेश्चन इसमें क्या कर देते हैं है ऐसे देते निमितिट का में में एड़ा प्राइट लेक्वेश्चन में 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 इा यहां पर कोई मेक्वेश्चन नहीं है अपर कategे विल्वास्टी ऐसे देदिया तो कि बच्चे कि सेमीसिर्कल बंेगा मैंने का बने तो गायोस्ती ऐसी क्रोस बी करूंगा सेंटर कि तरफ लगेगा वैस्त तुक्त इधर लगी हुग- सेंटर फडिक लोगा- फॉर्स इथर लगेग議 है created सेंटर होगा यह रेडियस का रोल प्लेए करेगा एवरिबडी गॉट इट आया ना यह ऐसे सेमी सरकल में जाएगा ना अब मैं यह कहता हूँ रेडियस की वैल्यू कितनी है एम वी बाई क्यूबी एम वी बाई क्यूबी आया ना खी मैप क्याम यह कह सकता हूँ रेडियस की मैक्सिमम वैल्यू एल हो सकती है उसके बाद रीजन में जाएगा यह रीजन वन है यह रीजन टू है यह त्री एं अगर तुमने बढ़ाते गए तो विलोस्टी और तो क्या मैं कह सकता हूंँ कि यहां आ जाये गा यहां यह यह तक जाएगा अगर तुमने संव'llow जाएगा मैं इस केस में यहां तक जाएगा ओर नौट और ऐसा होसकते मैक्सिमम किसक आपकर और rob तो यह ऐसे चला जाएगा गॉट टोर नॉट येस समझेगे नहीं समझे तो क्या मैं इस कोश्चन में एक ऐसा कोश्चन बना सकता हुझा देखो लिखेंगे यहां तक का जो मैंने बकवास करी थी अधे लुट आप कि अधे अधे ने करें लिखेंड करेंगे तो बता देना हो गया सर गोड सर एक बार उपर स्क्रॉल कर दीचे है उपर ये वाला ये सर क्या हो गयता ये ये रह गयता दन सर गोड है हम ये कह रहे थे वालक जैसे ये क्वेस्टन है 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 इसे है है यह है है और अंदर की तरफ मैं बाक्तर की तरफ है आ यह कह सकता हुए कि भर civilization कि त्यों से लाज्ध कर City थो हम ये कह सकते हैं कि य सिघ् More-दोर को हुद है ुद हिरा क्रोल प्लेृरर यहां पर एक स्ट्रीम यो कहा तक जाएगा रीडिएस तक जाएगा तो हम यह कह सकते हैं अगर रेडियस क्या था हमारा mv by qb रेडियस की maximum value l मान लो तो हमने का mv by qb तो velocity हो जाएगा qb l by m यह critical velocity हो गई इसको v critical मान लो तो v critical से हलका सा कम लेंगे तो time it spends inside the magnetic field would actually be पाई by omega बोलो हां और अगर वो critical से हलका सा हलका सा जादा लिया हलका सा जादा हलका सा जादा लिया तो क्या हो जाएगा क्या मैं यह कह सकता हूं कि just grace करता हूँ बाहर निकलेगा grace करता हूँ कि रेडियस just touch कर दिया करके हलका सा ज़्यादा कर दिया रेडियस तो इसका मतलब यहां पर ऐसे बाउंट्री के पैरलेल निकल जाएगा बोलो हाँ समझे के नहीं समझे कैसे यह वैल्यू है मान लो टेन मीटर पर सेटेंड आ गई तो अगर तुमने टेन पॉइंट जिरो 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 वन भी ले लिया तो ग्रेज करता हुआ निकल जाएगा बोलो हाँ तो उसकेस में इट स्पेंड टाइम इट स्पेंड गुड एक्चुली भी पाई बाए तुमेगा बोलो हां इंसाइड थे मैगनेटिक फीड एवरीबड़ी किस किसको चमका है सेकेंड वाला केस समझ में नहीं आयाए कि जस्ट करता वा क्यों निकलाएगा अरे भाईया मैं यह कह रहा हूं हल्का सा हल्का सा छोटा हुआ तो ये ऐसे हो जाएगा अंदरी आए जाएगा और हल्का सा बड़ा होगा तो ऐसे जाना चाहिए तो वह ग्रेस करतावा भार में निकल जाएगा तुम से्मी सरकल बना ओ तुम अगर यहां तक उता इसके इधर होता तब तो यह वापस आता और लिमिटेड रीजन यहां तक तो यह कह सकता हूं ग्रेज करता वह बाहर निकल जाएगा और अगर ज्यादा कम होता तो किसी एंगल पर बाहर किस को यह समझना रहा है यह आया ना करते हैं यह प्रीविएस यह यह मैं आया भी है वैल्यू के साहथ आया है इन्होंने कहा दिया यह डिस्टेंस दे दिया सब्सक्राइब एंडी की वेल्यू देदी लेस देनार इंड टाइम इंसाइड दा मेगनेटिक विल्ड गाइस किसको यह समझ में आ रहा है और दिया कैसे कैसे करेंगे वी एसे है वी क्रॉस भी वी क्रॉस इदर लगेगा तो सेंटर फोर सिदर लगेगा सेंटर बांडरी के उपर ही होगा य यह रेडियस हो गया क्या मैं यह कह सकता हूं यह ऐसे सरकल बनाना चाहिए ऐसे बनाओगे तो यह नाइंटी डिगरी होगा विलॉस्टी दर जानी चाहिए गाउट इट और नौट अब यह एंगल मान लो थीटा है और यह आरोगा यह भी आरोगा यह कितना हो गया डी कैना इससे साइन थीटा इस डी बाई आर एक्टुली जो क्वेस्टन आया था उसके अंदर डी की वैल्यू दिवी थी रूट थरी भाई टू आर तो क्या मैं कह सकता हूं सांटीटा हो गया रूट थी बाई तू कि टीटा कितना हो गया सिक्स्टी डिगरी इसका मतलब मैं यह कह तो यहां तक आने का टाइम टी हो जाएगा पाइबाइए फ्री ओमेगा भोलो हाँ किसको चमका है कि सही है की नहीं है उसके बाद यह एंगल अगर थीटा है यह 90 माइनिस थीटा हो जाएगा तो यह वाला एंगल भी थीटा होगा या नहीं होगा इसका मतलब 60 डिगरी पर जाएगा इसका बाद उसकी विलास्टी का एक्स कॉंपनेंट हो जाएगा वी कॉस्टी और वाइक उंपनेंट हो जाएगा वी साइन सिक्स्टी किसको चमका है एवरिवडी से सर गॉट इट गॉट इट वी रॉप करेंगे क्वेश्टन यह ना उपर वाली चीज़ में बेस्ट क्वेश्टन है तो क्या बोला इसने मास एम एंड पॉजिटिव चार्ज क्यू एंटर्ज फील्ड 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 विट विट विलॉस्टी वी दिर इस रीजन इन विच मेगनेटिक फील्ड इस एपसेंट इस शोन दमें पार्टिकल आफ्टर एंटरिंग रीजन एलास्टिकली विद रिजिड वाल ताइम आफ्टर विच दा विलॉस्टी ऑपार्टिकल बिकम्स एंटी पैरलेल तो इनिशल वेलास्टी इस वाँच अब बच्चे होगे सदमें से में आगए क्या हो क्या गया इस लग्या सदमें नहीं लगाए बिताओ पहले तो लग्या ना कि इसका क्वेश्चन का डाइग्राम फिक से कॉपी कर ले तो बढ़िया रही है दो वरना पूरा बनाना पड़ेगा एक है ऐसी है इसे गया वी में उलगेगा एक प्रॉक्त लगेगा कि यहां पर कहीं सेन्टर आएगा रेडिये आर आर की वेलिई होती है मbn बह्त मरी तो यह बेसिकलिक यार पारुटत मिकली आरे आर रूटूटू दिए इसका मतलब यहाए गया है यह ऐसे गया और यह ऐसे गया व्लॉस्टी ऐसे हो जाएगा तर हमारा पौut 45 डिगरी बोलो हां तो यहां से यहां तक का टाइम कितना लगेगा यहां से यहां तक का टाइम लगेगा पाई बाई फॉर ओमेगा ओमेगा होता है क्यू भी बाई हैं यह तो यहां से यहां तक का टाइम होगा उसके बाद क्या होगा वेलॉस्टी हो जाएगी वी एंगल 45 इसके बाद श्रेट लाइन मोशं करेगा यह स्ट्रेट लाइन मोशुन करेगा ऐसे आसे जाएगा टक्राईगा दिवार पे उसके बाद यहाँ पर अगल कितना मोजाएगा यह 45 भी हो जायेगा तो यह से आकर टक्राएगा 45 पर हां या ना तो विलास्टी के इनीशल विलास्टी के दो कॉंपोनेंट होंगे जब टक्राने लगेगा विलास्टी ऐसे आया यह 45 है अगर यह coefficient of restitution दे देता तो खतम हो जाते तुम यहां पर क्योंकि फिर तुम क्या कहते तकराने के बाद इधर वाली velocity तो वी sin 45 रहेगी और इधर वाली velocity हो जाएगी वी कॉस 45 आया ना वी सेपरेशन इस इवी अप्रोच लेकिन शुकर बनाओ इसने ऐसा नहीं किया इसने ऐसा नहीं किया तो यहां से यहां तक जाने का टाइम निकालना है यहां से यहां से यहां तक जाने का टाइम निकालना है तो मैंने का वेलोसिटी का X component हो जाएगा वी कोस 45 यहां से यहां तक का distance कितना था अब दिया था बीचे यह था M V by root 2 Q B तो V by root 2 into T should be this distance velocity into time तो V से V card देना root 2 से root 2 card देना M by Q B आ गया M by Q B आ गया बोलो हां यह दौनों टाइमस का सम कर दिया इसका दौनों डबल आ जाएगा डबल क्यों आएगा वो मैंने इसलिए बोला क्योंकि इसमें path को exactly retrace नहीं exactly similar सा path हो जाएगा क्यों यहां पर जब यह velocity E1 है elastic collision बोल दिया तो जब यह reflect होएगा तो same V से होएगा V sign 45 और V cos 45 तो यह 45 पर reflect होगा तो यह पहले straight line जाएगा उसके बाद जहां पर velocity इस बार ऐसे होगी वी क्रॉस भी करोगे तो उसके अंदर center हमारा इधर की तरफ लाए करेगा और यह पूर ऐसे जाएगा और फिर यह ऐसे हो जाएगी समझ में आया की नहीं आया एंटि पैरलेल होगी इसके एंटि पैरलल होगी इसके नाइस वर्षजन यू टेल मे और एण बढ़ी हाँ भई यह पर में डालूंगा मैं गाइज अनादर यह कुश्चन हमने कर लिया अगला कुश्चन अगेन आर्काइव से है पड़नी मारे थो बड़ा करूँ क्वाइक्सेस यह यह एक्सिस है। विटा राइट एंड कोर्डिनेट सिस्टम होता है तो एक्स क्रोस वाई जैड बाहर की तरफ होना चीए बोलो हाँ चार्ज पार्टिकल इस रिलीस्ट प्रम ओरीजिन अलॉफ फिट वी नॉट आई के तो वैलॉस्टी है वी नॉट आई के विलास्टी इधर की तरफ है मैंगनेटिक फील्ड है अंदर की तरफ माइनस के कैप फॉर एक्स एंड बी जीरो फॉर इस इसका मतलब मैंगनेटिक फील्ड एक लिमिटेड रीजन में है लिमिटेड रीजन में है कहां तक रूट थ्री बाइटू एमवी बाइट यूबी नॉट पर बोलो हां अंदर की तरफ मैंने पहले भी का था वह मज़े लिए थे प्रिवेस यहर में मैंने थोड़े पहले वीडियो में का था कि उसने स्पेसिफिक चार्ज दे दिया था ना लायक ने एलफा दे दिया था क्यूब आए क्यूब आयम को एलफा लिख दिया था बोलो हां अब वेलॉस्टी ऐसे है मैगनेटिक फील्ड अंदर की तरफ है वी क्रॉस भी करूंगा वी क्रॉस भी करूंगा तो फोर्स इदर की तरफ लगेगी बोलो हां फोर्स इदर की तरफ लगेगी तो सेंटर कहीं यहां पे होग इसे जाएगा यह एंगल थीटा हो गया और यह डिस्टेंस ओगया डी यह हो गया और साइन थीटा हो जाएगा डी बाई आर बोलो हां इसके बाद विलॉस्टी ऐसे हो जाएगी यह 90 डिग्री होगा टेंजेंट के लॉंग यह एंगल यहां से यहां तक इस टाइम को बोल दो टी नॉट लुट की वेल्यू हो जाएगी पाई भाई थ्री ओमेगा पाई थ्री ओमेगा बोलो हां everybody एक्स कोडिनेट्स ओफ दा पार्टिकल एक टाइम टी ग्रेटर देन पाई भाई थ्री ओमेगा अब समझ रहे हो तो इसका मतलब एक्स कोडिनेट्स निकलने के बाद पूछा है टाइम टी पे मैंने का उसके बाद यह ऐसे जाएगा स्ट्रेट लाइन टाइम टी पी यह यहां पहुंच जाएगा इसका एक्स कोडिनेट्स क्या हो जाएगा वी कॉस सिक्स्टी इंटू यह वाला टाइम टी डैश तो डी प्लस डी प्लस डी प्लस वी कॉस सिक्स्टी और इसने कहा है टी इक्वल टू जीरो पे एंटर किया इस टाइम को टी इक्वल टू जीरो बोला है तो यह कहना पड़ेगा वी कॉस सिक्स्टी टी माइनस टी नॉट बलो हाँ यह एक्स कोडिनेट हो जाएगा टाइम टी किस-किस को यह चमका बलो हाँ किस-किस को समझ में आया नहीं आया इसका अंसर सी ओगा ना इसका अंसर सी ओगा ना बलो हाँ कोडिनेट पूछ लेता तो कल वह वाइक कोडिनेट पूछ लेता तो फिर क्या करती यह हो जाएगा वी साइन 60 T माइनस T 0 पलॉस R माइनस R कॉस 60 R माइनस R R माइनस R कॉस 60 बुलो हा यह वाला डिस्तेंस भी तो लिना पड़ेगा तो यह डिस्तेंस कितना हो जाएगा R माइनस R कॉस थीटा R माइनस आर कॉस थीटा तो दिस कोर्डिनेट आर माइनस आर कॉस थीटा पलस वी साइन थीटा इन्टु टी डैश यह वाई कोर्डिनेट हो जाएगा एट टाइन की गाइस आसान कोस्टिन तो नहीं आये था यह आसान था पूरी एक्सराइज में पूर इंपोर्टेंट इस फिगरिंग आउट दा सेंटर फिगरिंग आउट दा सेंटर उसके बिना तो स्टार्टिंग होगा हाँ यह ना ठीक है कि काम करते हैं एक हेलिक्स वाला कराएज पॉल्स करते हैं आगाईज जरहें दो कॉर्शन देखें हेलिक्स वाले हैं अचार्जट पार्टिकल इस फायड एट एंगल खीटा तुदा यूनिफर्म मेगनेटिक फिल्ट डिरेक्टेड लॉंग एक्स एक्सेस तो हमने कह दिया एक्स वाई जैड और यह मैगनेटिजम वह चैप्टर जहां पर राइट एंड कोडिनेट सिस्टम का बहुत ध्यान रखना है आया ना और मेगनेटिक फिल्ड एक्स के लॉंग है मेगनेटिक फिल्ड एक्स के लॉंग है और इसने वेलास्टी दिया एंगल थीटा टुदा मेगनेटिक फिल्ड लॉंग एक्स एक्स तो वेलास्टी ऐसे कर दी तो वेलास्टी के दो कॉम्पोनेंट हो जाएंगे वी कॉस थीट में जाना चाहिए यह सर्कल में जाना चाहिए था यहां पर कहीं सेंटर होता और यह ऐसे सर्कल में जाता इस को चमका यह कोण से प्लेन में ए सर्कल वाई जैलट प्लेन में थाइन तो वी साइझ अगर कोई कहे यह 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 एकसिस मेरी तरफ होग एकस अकसिस मेरी तरफ होगी और विलास्टी वाई के अलॉंग ले ली मैंने वी साइन ठीका चलेगा तो वी क्रॉस भी किया तो फोर्स लगे थी इदर की तरह तो यहाँ पर कहीं सेंटर हो गया तो टेक्निकली यह ऐसे सरकल में जाना चाहिए बोलो हाँ चमका या नहीं चमका किस-किस को चमका है यही सरकल मैंने प्लॉट किया है लेकिन यह इस सरकल में जाएगा नहीं यह क्या करेगा विकॉज ओफ वी कॉस थीटा यह ऐसे हैलिक्स में चला जाएगा इकस एकसिस पर दुबारा यहां पर एक चक्कर के बाद कट करेगा नहीं करेगा जब यह यहां पर होना चाहिए और नेवर मूव पैरलल to x-axis क्या उसकी नेट विलोस्टी कभी x-axis के अलॉङ हो सकती है लो है तो यह पार्ट सही अ वे टुहिक जाए Unter moriung है या ज़े की इन्दर विलॉस्टी न होना वाइजब लेंदर विलॉस्टी मेशा रहे गी कि कि अही ज is रहे भाइगा नहीं समझे महाइए V sin theta वाली velocity हमेशा Y Z plane में नहीं रहेगी किस-किस को चमक रहे य और Z plane के अंदर X axis के along हमेशा उसकी V cos theta रहेगी तो क्या मैं ये conclude कर सकता हूँ कि ये X के along कभी नहीं चलेगा ये हमेशा Y Z plane में भी कुछ component रहेगा और X में कुछ component रहेगा अब यह कह रहा है इन दा प्रीवियस क्वेश्चन इस दा पिच अब पिच कितनी होगी पिच हो जाएगी वी कॉस थिटा इंटू टी और टी कितना था हमारा टी था हमारा टू पाई एम बाई क्यू भी वह ऐसे सोचा था हमने एम वी परपेंडिकुलर स्क्वेर बाई आर इस क्यू वी परपेंडिकुलर भी हाई अना और टाइम अफ रिवलूशन हो जाएगा टू पाई आर अपॉन वी परपेंडिकुलर उससे यही आ गया था टू पाई एम बाई क्यू बी तो पिच हो गया वी कॉस थिटा क्या मैं कह सकता हूं मैक्सिममं डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस होगा यहां पर ज accommodation कि छो आफ सॉखल में देखा जाए तो जेए सरकल के इस tid Rio लो समझे के नहीं समझे अगर कोई x-axis के अलॉंग आँख लगा के देखेगा तो उसको सर्कुलर मोशन दिखेगा उसको सर्कुलर मोशन दिखेगा अगर x-axis पे आँख लगा के देखे तो तो x-axis से सबसे दूरी पे कब होगा इतनी पे होगा क्या मैं कह सकता हूं maximum separation from x-axis कितना हो जाएगा तू आर तो दिस तिंग शुड़ बी एक्वल टू आर कितना हो गया मवी साइन थीटा बाइ क्यूबी बोलो हां सही है एक टैन थीटा निकल जाएगा एंवी से एम भी कट गया टू कट गया क्यों भी से क्यूबी खट गया इससे आगया मेरे पास टैन थीटा सब्सक्राइब तुम यह बता है कि पाथ को बहुत ज्यान से सोचना बहुत ज़लूरी है हाँ यह नहीं तुम यहीं सोच पाऊगे कि कि मैक्सिमम सेपरेशन फ्रम एक सेक्सिस का मतलब क्या है तू आर हाँ या ना किसको मेरी बात समझ में आई है तो तुम में लग रहा था ना पिछ वाले कोश्चन भी आसान है वह आसान नहीं है फोड़े टाफी है एवरीबड़ी गॉट इस ओके तो आगे बढ़ते हैं क्या कि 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 सपोज करो कि सपोज करो मान लो एक और केस ले लिए तें केस फोर केस फोर मान लो ऐसे है मेगनेटिक फिल्ड और हमने विलॉस्टी दे दी ऐसे इसके दो कमपनेट यह पिछ वाला केस हो गया न वी कॉस्टेटा कि कि इसी थनवा Olaha HARi सेंटर के तरफ होनेकर ओंड़ा सेंटर के तरफ होगा मेरी तरफ होगा दो मेरी तरफ होगा डोऊ है सेंटर मेरी तरफ होगा करेख एशा पईट एक गया सब्सक्रेर को सब्सक्राइब यह होना दो घर जिए असलियत में मोजन ऐसा नहीं और टो किर में और फिर डॉटेड और यहां पर एक चक्कर पूरा होगा बोलो हाँ समझे एवरीबडी येस और फिर मैंने कह दिया कि इसमें टाइम ऑफ वन रिवलुशन हो जाएगा तूपाइम बाइक यूबी रेडियस ऑफ सरकल हो जाएगा टेखनी कली सरकल देखा जाए तो अगर मतलब इ इडियस हो जाएगा एमवी पर पेंडिकुलर हो जाएगा वी सांच एदा आधा क्यूबी मतलब्ली पर पेंडिकुलर यह है वेलस्टि का कॉंपोनेट पर पेंडिकुलर टू मेगनिटिक और हम कहेंगे पिच क्या होता है वी पैरल्ल इंटुटी डैट इस वी कास थीटा तो अब मान लो इसमें एक मोडिफाइड बनाऊं में इसको गलत बोल देते हैं मैंने इस क्वेश्चन में क्या का इलेक्ट्रिक फील्ड है मैगनेटिक फील्ड के पैरलेल या इस एलेक्ट्रिक फील्ड से सर्पलर मोशन पर कोई फरक पड़ेगा नहीं बस यह पिछ में प्रॉब्लम क्रियेट कर देगा क्योंकि पिछ के लॉंग एक्सलरेशन देगा क्यों इबाएं बोलो हां पिछ वेरियेबल हो जाएगी बढ़त पहले पिछ कमती घॉटिडर नॉट यहां पर पिछ के लॉंग क्या लगा देंगे थ्री एक्वेशन दो मोशन लगा देंगे कि कह देंगे पिछ वन इस वी पैरलल टी प्लस हाफ क्यू इबाए एम इन्टु टी स्कूर्ड करें पिछ थू को क्या लिख देंगे कि जू लिख पाएंगे फिर पिछ कू प्लस पिच वन बोलना पड़े यह पिछ कू प्लस पीड़ें वी पैरलेल इंटू टु टी प्लस हाफ कूई बाइए म इंटू टूका स्क्वेर ऑलो हा गाइस किस-किस को यह समझ में आ आ गया आप अच्छे से को कि इवरीबडी इसका अगर इए उल्टी डिरेक्ष्ण में उता तो क्या होता तो कि अप्छारी होती है है कि प्रिवेस क्रिवेस कि य rh मैं बच्चों लगा सरकूलर मोशन है कि उन्होंने कहा उन्होंने कहा ऐसे मैगनेटिक फिल्ड अबच्चल they this इसी क्या लोग इसके विल्स एक विलोसिटी सिर्फ इसके इसह पर बच्किल्र मोशन वेला क्वस्ट्ण यह सर्कूलर मोशन वाला क्वस्टन उसके किन तो है ना यह तो मैंने क्विश केस्ट मैं ने एक कॉरेगा है ने करेगा या न न आया कमसा केस हो गया कॉस्ट यह और बाला केस हो गया नहीं हो गया जो प्रिवेस येर में आया वेलोस्टी सारी की सारी पहले मैगनेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है उसने कहा पिचिज आर गुईंग टू बी इन रेशो पिचिज आर गुईंग टू बी इन रेशो थ्री कंजीक्यूटिफ पिचिज का रेशो क्या होगा किसको हरे समझी में आ रहा है ये किनिमेटिक्स का क्वेस्टन है जब फ्री फॉल कर आते थे ड्रॉप्स गोरती थी एक बार द्रॉप ज को तो फाइव एस्टू थी, हैस्टू वन का बच्चे कहेंगे बॉध बुरा हुआ हमारे साथ किसको चमका यह परनी का समझ में आया है यह बोलो वही क्वेस्टन हुआ यह नहीं हुआ और वहां पर जब थियोरी में लिखा हुआ था ना बिल्कुल समझ में आ रहा था यह कॉस्टन बनाना चाहरा है वह तो बहुत काईदे से पढ़ना पड़ेगा बहुत दीरे दीरे आराम आराम से पढ़ना पड़ेगा जिसको यही नहीं आता वह तो भूली जाएगी उससे कभी क्वेस्टन होना है गॉट इसी चीज़ का स्पेशल केस दे दिया कि वी कॉस्ट थिटा था ही नहीं अजया था मैं एक्ट्रिक फॉल जया ना और तीसरे पिछ वन टू थरी तीनों पिछ क्या हो जाएगी पिरुका सम तो पिच वन पिच का रेश्यो पूछा था वन एस तूफ थी थी एस तू पाइव बहुत आया कि नहीं आया अच्छा अच्छा कोश्चन बनाया था तो अधिक है हो गया है नहीं हो गया कि अब्रीबडी एक लाइफ खुश नहीं दिख रहे मुझे ऐसा लग रहे है थी कैं क्या लिखो जिस में बता दो तुम ये अज़िसों नहीं लिखा हुआ हुआ है पिर पिर आप हो जाए तो बता देना गाइज हाँ गाइज मैं यह कह रहा था कि किष्व करो कि वर यह कर लेती है कि मान लो मैंगनेटिक फील्ड है ऐसे तो पताए टैक्निकली केस में को कितने याद आ रहे हैं मेरे को आठ या नो करना याद आ रहे हैं इतने मैं निकर रहूंगा ठीक है इतने करने की जरूरत भी नहीं जो आतें वही करवाएंगे ना साइक्लोइड वाला मैं क्यों कर रहा हूं वेलॉस्टी ऐसी है चार्ज क्यों मास एम में तो इसमें फॉर्स किदर लगेगा वी क्रॉस भी इधर की तरफ लगेगा कितना क्यू वी बी तो यह सरकल में चला जाना चाहिए फिर इस रीजन के अंदर इस रीजन में एलेक्ट्रिक फिल्ड ऐसे दे दूँ कि अधर कि अधर की तरफ लगेगा ना ऐसल दिया है तो क्यूंध अब इस वाले केस में क्या हो रहा है तो इसका मतलब इस वाले केस में इधर की तरफ फोर्स लगेगा ना ऐसल दिया है तो क्यूंध कि और इसमें भी एक पर्टिकुलर केस लो पर्टिकुलर केस ले तो आसा पर्टिकुलर केस जिसमें डौनों फोर्स केनल फोर्स कैंतल होजाएं तो इस पर कंडिशन क्या होईनी चीने क्यू insist बीकल टुक्यू ए तो वी भी शूद बी एककुल टु इ तो उस केस में कैसा मोशन हो जाएगा लाइन ऐसे केस में कैसा मोशन हो जाएगा ब cod소 खेश्ट लाइन मोशन हो जाएगा गॉतित हो नॉट अब अबरिबडी येस और अगर गलती से QV भी बड़ा होगया QV से तो पात तुम नहीं बोल सकते कैसा होगा क्योंगी सरकल तो जरूरी नहीं ना अब हो क्योंगी सारी फोर्स सेंटिर्पिटल थोड़ी है आया ना दो-दो फोर्स हो जाएंगी लेकिन अगर गलती से QVB, QE से बड़ा होगा तो उपर की तरफ डिफलेक्ट हो जाएगा और अगर QE नीचे की तरफ जादा बड़ा होगा QVB से तो नीचे की तरफ डिफलेक्ट हो जाएगा डिफलेक्ट होने के बाद वो path कैसा लेगा तुम predict नहीं कर सकते समझेगी प्रेडिक्ट क्यों नहीं कर सकते क्योंकि सारी फोर्स सेंट्रल फोर्स थो डिए सेंट्र ओफ सरकल की तरफ लगेगी ऐसा थोड़ी होगा क्यूंभी तो अमेशा नीचे की तरफ लगेगी बुलो हाँ कि इसको समझ में आई बात अब इससे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है कि नाइन्थ या टेन्थ क्लास में तुमने यह पड़ा था जे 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 थॉम्सन डूड का एक्सपेरिमेंट जे जे थॉम्सन था या था या था या नहीं था पी था इसने निकाला था चार्ज तू मास रिशो इसने निकाला था चार्ज तू मास रिशो आफ एलेक्ट्रॉन आया ना इसने क्या किया था क्या था क्या थोडरी एक्सपेरिमेंट किया था कौन से एक्सपेरिमेंट किया था एक्सपेरिमेंट यहां पर लिया इसने यह के थोड़े यह अनोड है के थोड़े नेगेटिव वाला यह के थोड़े यह अनोड है हाँ यह न यह पोटेंशल डिफरेंस भी है यह पोटेंशल डिफरेंस भी है यह पोटेंशल डिफरेंस भी बहुत हाई है उसके कारण के थोड़ से एलेक्ट्रोन निकल के आ जाएंगे एलेक्ट्रोन निकल के आ जाएंगे यहां पर एलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे होगी बोलो हाँ positive से negative, यह accelerate करेंगे, यह accelerate करेंगे, force इन पर ऐसे लगेगा, यहाँ पर इनकी velocity 0 थी, यहाँ पर इनकी velocity 0 थी, यहाँ पर आते आते electrons की कुछ velocity आ जाएगी, यहाँ पर इन electrons की कुछ velocity आ जाएगी, let us say कुछ, velocity आ गई, let us say that velocity is V, guys velocity के बारे में क्या कह सकते हैं, हम यह कह सकते हैं charge into potential difference is gain in kinetic energy half mv square बोलो हाँ Q delta V Q delta V change in potential energy हो जाएगा ना किस-किस को बात समझ में आ रही है यह अगर expression में किसी को कोई doubt है तो अभी पूछ लो इसमें किसी को कोई doubt है तो अभी पूछ लो प्लीज यह जो conservation of energy से आ गया कि हमारा charge into potential difference is gain in kinetic energy half mv square गॉट इट और नॉट charge to mass ratio निकालने के लिए मुझे potential difference तो पता है अगर मैं velocity निकाल लूँ तो पता चल जाएगा ना charge to mass ratio charge to mass ratio क्या होगा charge to mass ratio हो जाएगा velocity का square divided by तू पोटेंशल डिफ्रेंस बोलो हां किस किस को समझ में आया है इस एक्सपेरिमेंट के आगे वाले कार्ट को देखते हैं तो समहाओ मुझे क्या निकालना है टेक्निकली विलासिती निकालना है आई विल गेट ना charge to mass ratio यहां पर slit कार्ड दो यह एलेक्ट्रॉन जाके एक स्क्रीन पर टक्राएंगे एक स्क्रीन पर टक्राएंगे इस कीरीन पर फ्लोरेसेंस होगा यह चमकेगी यह क्या करेगी गाइस यह यहां पर चमकेगी इस पॉइंट को मार्क कर दिया यह पॉइंट को मार्क कर दिया अब नाइंथ क्लास में बताते थे वो लोग वो लोग अजीव-जीव सी स्टोरी बताते थे मेरे को बहुत क्यूरियोस्टी र यह पता चला उन्होंने मैगनेटिक फील्ड अप्लाई कर यहां पर इन्होंने मैगनेटिक फील्ड में रखा इसे तो इन पर फोर्स किदर की तरफ लगेगा विलॉस्टी इदर की तरफ है वी क्रॉस भी करूंगा अगर ये पॉजिटिव चार्ज होता तो फोर्स इधर लगता और फोर्स इधर लगता तो ये इधर डिफलेक्ट होके टकराते बोलो हां उन्होंने देखा कि वो नीचे जाके टकरा रहे हैं इसका मतलब ये चार्जिस कैसे थे पॉजिटिव थे या नेगेटिव थे बोलो हां किस कोई बात समझ वे आई ये एक तरीके से वह वाला कॉस्टन नहीं हो गया लिमिटेड फील्ड रीजन वाला कॉस्टन हो गया टेक्निकली देखा जाए तो ये लिमिटे है तो तुम ये भी निकाल सकते हो कितने एंगल से गूंगे बोलो हां गॉट इडर नॉट ये अभी जो कोलीजन वाला कॉस्टन किया वैसा ही तो हो गया सभी पूछा जाए तो फोड़े पहले कर रहे थे हां या ना तो इससे पता चल गया कि यह चार्जिस कैसे हैं नेगे यहां पर फोर्स लग रही है नीचे की तरफ कितनी इस इंस्टेंट पे इवी भी आया ना अब इन्होंने इसलिए कि धर की तरफ एलेक्ट्रिक फील्ड डालूं कि यह कैंसल कर पाए तो एलेक्ट्रिक फील्ड नीचे की तरफ डालो अब यह एलेक्ट्रिक फील्ड के मैगनीट्यूड को एड्जस्ट करो एड्जस्ट करो तो क्या होगा थोड़ी से लेक्ट्रिक फील्ड डाली तो कुछ फोर्स इधर लगेगा इधर लगेगा तो हो सकता है कम डिफलेक्ट हों और थोड़ा इए बढ़ाओगे तो और कम डिफलेक्ट होंगे और थोड़ा इए बढ़ाओगे तो एक कॉइंट पर ओरिजिनल लोकेशन पर आगए जहां पर थे जो मार्क कर चुके थे तुम तो इसका मतलब उस इंस्टेंट पर इए और क् इसका मतलब उस पर्टिकुलर केस में इए शुट बी इवी बी तो वेलॉस्टी की वेल्यू कितनी हो जानी चाहिए एलेक्ट्रिक फिल्ड डिवाइड बाइ मेगनेटिक फिल्ड किसको यह समझ में आ गया आया ना तो चार्ज टू मास रेशो ऑफ एलेक्ट्रॉन कैसे निकाला इवाइए एम शुट बी इक्वल टू ई स्क्वेर बाइट्वाइस वोल्टेज बी स्क्वेर एक बार तो मेंज के पेपर में यह फॉर्मूला आ गया था कि चार पॉर्मूले दे दिये कौन सा फॉर्मूला सही है और इंसिडेंटली फिजिक्स में नहीं आया था केमिस्ट्री में आया था अब आई डोंट नो यह फॉर्मूला केमिस्ट्री में है या नहीं है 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 अब आई स्टिल रिमेंबर की के में स्टी के पड़में था तो इपके नाइंटी एक पॉस्टन था वह तो घल्ती से कैमेस्ट्री का एपर खोल गिया मैंने फिजिक्स का आखरी में आया थे इस बार तो पता देला हो और फॉर्मिला किया था कभी बेड़ो पी हूं अभी नहीं करवाया है अब तो होगा अभी नहीं करवाया है तो चलो मैंने करवा दिया ना आप तो सही है जाइस अब को समझ में आया कि नहीं आया इसी के अंदर ना एक और वर्ड रख दिखाए वेलोस्टी सेलेक्टर कि मान लो मुझे मेरे पास बीम आ रही है बीम और बीम में चार्ज पार्टिकल्स की डिफरेंट डिफरेंट वेलोस्टी हैं और मैं चाहता हूँ कि या जो पत्ली सी बीम है ये टार्गेट पे आके हिट करें और इस टार्गेट पे परिटिकुलर विलॉसिटी वी टू वाला हिट करें विब्याद भी फॉर वाला भी ना करें सिर्फ ये उन्डिवेट्ट जाएं तो मैं यहां पर magnetic field लगा दूँगा उसके कारण v cross b तो इधर की तरफ लग जाएगा q v2 b और इधर की तरफ electric field लगा दूँगा so that q e इधर हो जाए और मैं ऐसा करूँगा कि v2 should be equal to e by b तो e और b का ratio v2 के बराबर कर दूँगा तो यह v2 वाला तो undeviated चला जाएगा अब इस वाले में क्या होगा वीवन वाले के साथ क्या होगा वीवन वाले पर यह force तो छोटी लगेगी क्योंकि velocity कम है और यह वाली force ज्यादा लगेगी तो यह नीचे deflect हो जाएगा और जो यह नीचे वाले हैं यह उपर deflect हो जाएंगे बोलो हां किसको चमका और इसका नाम एंचे आइट ने बहुत अच्छा नाम दिया वेलोसिटी सेलेक्टर अनन्या या यह याद आरा था पिछली साल प्रीज यह सब्सक्राइब कितने करा दिये मैंने करा दिया मैंने अगनेटिक फिल्ड यूटू दू दू यूट अधरिंट करिंग वारें मुविंग चार्जिस और एक और टॉपिक भी हो गया इफेक्ट ऑफ मैगनेटिक फिल्ड उन मुविंग चार्ज इस इस टॉपिक इस टॉपिक इस ओवर ओके सब्सक्राइब करेंगे फोर्स ऑन करेंट केरिंग वाइड दू एक्स्टरनल मैगनेटिक फिल्ड वह थोड़ा लंबा टॉपिक है अगले पता देला दो